पाणिनि व्याकरण की सर्वप्रथम विशेषता यह है कि प्रकृति प्रत्यय के अनुशासन के द्वारा भगवान पाणिनि प्रत्येक साधु शब्दों का व्युत्पादन करते हैं। शब्द व्युत्पत्ति के क्रम में वो प्रथम कुछ प्रकृति निश्चित करते हैं, बाद में प्रत्यय का अवधारण करते हैं, प्रकृति प्रत्यय के योग से शब्द का व्युत्पादन करते हैं। ये प्रत्यय अनेक प्रकार के हैं। कुछ प्रत्यय प्रातिपदिक से विहित होते हैं, कुछ प्रत्यय धातु से विहित होते हैं। धातु से विहित होने वाले प्रत्ययों में हम तिंग प्रत्यय को देखते हैं और धातु से ही विहित प्रत्यय होते हैं जिनको हम कृत प्रत्यय कहते हैं। कृत प्रत्यय के अनेक रूपों में सर्वप्रथम जो कृत है उसको हम कृत्य कहते हैं। कृत्य प्रत्यय के अंतर्गत हम देखेंगे कि तृतीय अध्याय के प्रथम पाद के कतिपय सूत्रों में लगभग अड़तीस सूत्रों के द्वारा कृत्या से आरंभ करके नुलत्रचो सूत्र से पूर्व तक, यानी चित्त्याग्निचित्ते सूत्र पर्यंत भगवान पाणिनि ने कृत्य का अनुशासन किया है। ये बहुत विचित्र बात है कि सूत्रकार कृत्य पद का जो अनुशासन करते हैं, यह कृत्य पद भी कृत्य प्रत्ययांत के द्वारा ही निष्पादित है। कृत्याह सूत्र में जो बहुवचन का दर्शन होता है, ये बहुवचन सूचित करता है कि कृत्य प्रत्यय सात हैं और प्रत्ययगत बहुत्व को ध्यान में रख करके कृत्या का बहुवचन सूत्रकार ने बहुत अवधानतापूर्वक रखा है। इसके अनंतर हमें यह विचार करना है कि कृत्य प्रत्यय होते कितने हैं। तो सामान्यतः सूत्रकार ने तो छह ही प्रकार के कृत्य की चर्चा की है, जिसका उल्लेख हम कर सकते हैं। तव्य तव्य अनियर, यत णयत क्यप, ये छह प्रत्यय तो साक्षात सूत्रकार के द्वारा ही विहित हैं, किंतु एक प्रत्यय जो वार्तिक के द्वारा प्रकट हुआ है, प्रकाश में आया है, जिसका नाम है केलिमर। तो ये सात प्रत्यय जिसमें सूत्रकार ने एक दृष्टि अपनाई है कि इन कृत्य प्रत्ययों का अनुशासन कैसे किया जाए। कृत्य प्रत्ययों के अनुशासन के क्रम में हम देखते हैं कि सर्वप्रथम सूत्रकार ने उन प्रत्ययों को सामने रखा जो धातु मात्र से विहित होते हैं। प्रायः सभी धातु से विहित होने वाले प्रत्यय तीन हैं, तव्यत, तव्य और अनियर। सूत्रकार ने एक ही सूत्र के द्वारा तीन प्रत्ययों का विधान किया। तव्यत और तव्य दोनों प्रत्ययों से रूप तो एक जैसे बनते हैं, लेकिन तव्यत के अतिरिक्त तव्य प्रत्यय के विधान में क्या वैशिष्ट्य है, हम स्वर विवेचन के क्रम में इसका उपादन करेंगे। लेकिन आप ये जानें कि तित स्वरितम इस तबियत के तकार की इस संज्ञा का फल है कि वह तबियत प्रत्यय से बने हुए पद स्वरित हो जाएं, यह प्रयोजन है। अनियर प्रत्यय, अनियर प्रत्यय ये तीन जो प्रत्यय हैं ये धातु मात्र से विहित है, इसलिए उत्सर्ग होने के कारण, सामान्य प्रत्यय होने के कारण इनका प्रथम उपादान किया। उसके अनंतर सूत्रकार ने अचो यत इस सूत्र से आरंभ करके यत प्रत्यय का विधान किया। अब यत प्रत्यय और इसके ठीक अनंतर यत प्रत्यय में अचो यत गद मद चर यमश्चानुपसर्गे पोरदुपधात इत्यादि सूत्रों के द्वारा यत का विधान करने के अनंतर कतिपय सूत्रों के द्वारा उन्होंने निपातन भी किया यत प्रत्ययांतों का। इसके अनंतर उन्होंने क्यप प्रत्यय का विधान किया। यद्यपि यत और क्यप दोनों प्रत्ययों से प्रत्ययों में अनुबंध लोप हो जाने के बाद यकार मात्र अवशिष्ट रहता है, फिर भी अनुबंध के कारण रूप में वैलक्षण्य आता है। इसी रूप वैलक्षण्य को ध्यान में रखकर सूत्रकार ने यत की अपेक्षा क्यप को अनंतर में रखा। क्यप के लिए आप ये देख सकते हैं एतिस्तु सास्फ्री दृजुष क्यप, जिससे हम शिष्य इत्यह आदि रूप बनाते हैं। अचो यत के द्वारा अजंत धातु से यत प्रत्यय करते हैं और यह जो क्यप प्रत्यय है यह धातु विशेष से नहीं प्रकृति विशेष से विहित होता है, जिसमें शिष्य, आदृत्य इत्यादि रूपों की सिद्धि होती है। इसमें तीन सूत्र ऐसे हैं जो आ, यत और क्यप दोनों के वैकल्पिक रूप का व्यवस्थापन करते हैं। जैसे भुवो भावे, हनस्त च इत्यादि। जैसे हत्या शब्द का प्रयोग होता है लोक में, तो हननम हत्या, उपपद के बिना यदि हत्या शब्द का प्रयोग संस्कृत में होता है वो असाधु है, लेकिन ब्रह्मणो हननम ब्रह्म हत्या, यहाँ ये साधु है। उपपद पूर्वक हन धातु से हम क्यप करके और तुक न करने के बाद ब्रह्म हत्या यह साधु है, किंतु उप, उपपद रहित हत्या शब्द का प्रयोग असाधु है। इसी प्रकार ब्रह्मणो भावः ब्रह्मभूयम, यह प्रयोग भी इसी कृत्य प्रत्यय के योग से बनता है। इसके अनंतर हमारे सामने जो प्रत्यय है वह है ण्यत प्रत्यय। इसका बहुत व्यापक स्वरूप है। रिहलो ण्यत, ऋकारांत धातु से और हलंत धातु से ण्यत प्रत्यय होता है। अर्थ तो वही है भाव और कर्म के अर्थ में। जैसे क्री धातु से जब ण्यत प्रत्यय करते हैं तो कार्यम, हार्यम इत्यादि रूप बनते हैं। और जब हम हलंत धातु से करते हैं तो पाक्यम, ला इत्यादि रूप बन, बनता है। तो इसके अनंतर पाणिनि जी ने कतिपय ऐसे रूपों को रखा जिनमें ण्यत प्रत्यय का निपातन किया गया। ये निपातन दो प्रकार के हैं, लौकिक निपातन है और कुछ छांदस निपातन है। अनायो नित्य, पाय निकाय सन्नाय धाय मान हविर निवास सामिधेनिषु इत्यादि सूत्रों में अनायो नित्य चित्त्याग्नि चित्ते च इत्यादि सूत्रों के द्वारा ण्यत का विधान देखा जाता है। इस प्रकार हम ये देखते हैं कि कृत्य का अनुशासन, सात प्रत्ययों का अनुशासन सूत्रकार करते हैं। इन कृत्य प्रत्यय के अनुशासनों में हम एक बात बहुत बड़ी गहराई से देखकर प्राप्त करते हैं कि सूत्रों में बाध्य बाधक भाव है। एक सूत्र दूसरे सूत्र को बाधित करता है। लोक में भी देखते हैं कि दुर्बल सबल के द्वारा बाधित होता है। इसी प्रकार व्याकरण शास्त्र में भी पूर्व शास्त्र के द्वारा परशास्त्र बाधित होता है या जो अपवाद होता है वो सबसे अधिक बलवान होता है। जैसा कि एक जैसी परिभाषा एक प्रसिद्ध है, येन ना प्राप्ते यो विधिरारभ्यते सतस्य बाधको भवति। यत कर्तृक अर्थात जिसके द्वारा अवश्य प्राप्ति रहने पर पुनः जिस विधि का आरंभ करते हैं वह विधि अवश्य प्राप्त विधि की बाधिका होती है, वह शास्त्र बाधक होता है। उदाहरण के लिए रिहलोर ण्यत, इस सूत्र से हलंत होने के कारण शप लभ इस धातु से ण्यत की नित्य प्राप्ति है। लेकिन भगवान पाणिनि पौरदुपधात सूत्र के द्वारा पवर्गांत और अदुपद धातु से यत का विधान करके ये बताते हैं कि इस प्रकार अवश्य प्राप्ति, ण्यत की अवश्य प्राप्ति रहने पर यत का आरंभ किया गया, इसलिए यत विधान पूर्व सूत्र से प्राप्त ण्यत का नित्य बाधक होगा। इसके अतिरिक्त भी हम ये देखते हैं कि कभी-कभी अनुबंध उसके वैरूप्य का संपादक नानुबंध कृत मसारूप्यम, अनुबंध इस संज्ञक वर्ण उसका रूप विद्रावक नहीं होता। तो कतिपय नियमों के दर्शन से ज्ञात होता है कि कृत्यानुशासन के क्रम में पाणिनि जी ने बाध्यबाधक भाव का पूर्ण अनुशासन किया है, इसका पूर्ण ध्यान रखा है। कृत्य प्रत्यय जो सात हैं हमारे सामने, तव्य तव्य अनियर यात्र नियत क्याप और केलीमर, भगवान पाणिनि ने किसी विशेष कार्य को ध्यान में रखकर इन प्रत्ययों के अंतिम में या आदि में अनुबंधों का आसंजन किया है। अनुबंध शब्द ही बताता है कि मूल विधेय जो प्रत्यय हैं, उनमें किसी कार्य को ध्यान में रख करके बाद में जिनका आसंजन किया गया है, इसलिए हम उनको अनुबंध कहते हैं। उदाहरण के लिए आप देखेंगे तब्यत का तकार, तब्य में वह तकार दर्शन नहीं होता, केलीमर में रेफ का दर्शन हो रहा है, ककार की संज्ञा की गई, ककार की संज्ञा तो गुणवृद्धि के निषेध के लिए है, केलीमर का जो रेफ इस संज्ञक है उपोत्तम रीति से आदि उदात्त हो जाए इसके लिए किया गया, तब्यत का तकार तित स्वरितम से स्वरित हो जाए इसलिए किया गया, यत का तकार इसलिए है यतो नाभ सूत्र से वह उदात्त बने, आद्युदात्त बने। इसी प्रकार नियत में जो अणकार की संज्ञा की गई, आवश्यकता अनुसार अचुभ नीति से वृद्धि हो जाए, अतुपधाया से वृद्धि हो जाए इत्यादि प्रयोजन को ध्यान में रख करके इन सात प्रत्ययों में, कृत्य प्रत्ययों में सूत्रकार ने बड़ी दूरदर्शिता पूर्वक, सूक्ष्मेक्षिका पूर्वक उन्होंने अनुबंधों का आसंजन किया है। इसके अतिरिक्त लोक में हम देखते हैं कि गच्छन्तु पठन्तु इसके स्थान पर गमनीयम, पठनीयम, गंतव्यम, पठितव्यम, दर्शनीयम, पश्यन्तु की जगह पे दर्शनीयम का प्रयोग करके लोग अपने आप को सुष्ठु प्रयोगकारी अनुभव करते हैं। इस प्रकार भाषा में तव्य, तव्य, अनियर, यत, नियत का इतना प्रयोग मिलता है और भगवान पाणिनि ने इसी प्रयोग बाहुल्य को ध्यान में रख करके, इस प्रत्यय के महत्व को ध्यान में रख करके तृतीय अध्याय के प्रथम पाद में कृत्याह से आरंभ करके और चित्त्याग्नि चित्ते सूत्र पर्यंत सातों प्रत्ययों का व्यवस्थापन किया है।